उदासीन आश्रम के महा मनलेश्वर स्वामी शांता नंद जी महराज के सत्शिष्य एवं युवा संत दिव्या नंद जी महराज के मुखारबिंद से दिव्य श्री रामकथा का प्रसारन हल्चल चैनल पर प्रति दिन सुबे नौ बजे से साड़े नौ बजे तक और साइस साड़े पाँच बजे से छे बजे तक किया जा रहा है आप सभी इस दिव्य श्री रामकथा का श्रवन कर प्रभू कृपा के पात्र वने और मैं आप सबसे भी ये निवेदन करूं गुरु समर्पन की वस्तु है मैंने ज्यादा गीता का अध्यान नहीं किया परन्तु मुझे जितना ध्यान है कि जब तक अर्जुन ने शिशत्य स्विकार नहीं किया तब तक कृष्ण ने गीता कहना भी आरम नहीं किया तक तक भगवान समझाते ले भईया ध्यान रखो ये करो वो करो अभी तक ज्यान गंगा वो प्रभा अचालू हुआ ही नहीं पर जब अर्जुन ठक गया और अर्जुन ने ये बात कही कि कारपण्य दोशो पहता सभाव प्रिच्छामित्वाम धर्म संमूड चेतः यच्छ मैं आपका शिष्य हूँ और आप गुरू रूप में मुझे मेरा मार्क प्रशस्त करें मुझे सही रास्ता दिखाएं जब ये बात कही उसके बाद भगवान ने कहा कि अब तो सही जगह आया है अब गीता आई है हम जब गुर्दवारे में जाते हैं ये मुझे बड़ा संदर भाव याद आता है कि सिख संपर्दाय में बड़ा संदर नियम है कि बच्चे का जन्म होता है और जब डॉक्टर्स अलाव करते हैं कि अभी घर से बाहर जा सकता है तक उसे बच्चों को सबसे पहले रोज कि इसे संपरदाय कंना समझें के आप के यांब होता होगा एक हमारे वाद बड़े कि यांपब दीफ व। ऑपने आप में संस्कान हो तो वो हमेशा गुर्दवारे में जा करते हैं क्यों करते हैं भाई बहुत पैसा है बड़े बड़े घर है गर में अच्छीPlus पारटी धर अरेंज करो, अच्छी आयोजन, अरेंज करो, क्या दिक्कत है, गुरुद्वारे में ही जाके कर रहे हैं, क्यूं? कितना सुंदर संदेश है उसमें, वो उस बच्चे को, गुरुगरंद साहिब जी को गुरु रूप में जान, उनके आगे पहले उसे माथा टिकवाते हैं, औ एक नया व्यक्ति आया है, एक नया बालक आया है, हम तो अपने सामर्थ अनुसार, केवल इसके शरीर को ढखने के लिए, इसे कुछ कप्ड़े पहना सकते हैं, हमारे जो कप्ड़े हैं, वो इसके शरीर को ढखेंगे, पर आप इसे, धर्म का चोला पहनाई है आप में से जो मातरावानी का पाठ करते होंगे उसमें आता भी है धर्म का चोला सत्त किसेली भाव ये है कि गुरु व्यक्ति को धर्म का चोला पहनाता है और मैं पुने निवेदन करूँ आगे फिर अफसर आएगा पर मैं बार-बार याद दिलाता रहूँगा कि धर्म और संपरदाय में जमीन आस्मान का अंतर होता है धर्म को और संपरदाय को कभी आपस में मिक्स मत कीजिएगा जब मैं धर्म शब्द का प्रयोग करता हूँ तो मैं किसी और चीज़ की बात कर रहा हूँ हम माथा डेखते हैं समरपन प्रगट करने की लिए हमारे पास क्या मार्ग है माथा डेकते हैं बाई तो माथा ऐसे इने टेक लिया जाता हो उसकी प्रकरिया बनी है सबसे पहला काम हम क्या करते हैं या भी आपको पोथी को मत्था देखना है यहां खड़े हो क्या करोगे सिर नहीं ढखोगे ये कुछ जगा है दक्षिन भारत में आप जाईए वहां पर सिर छोड़िए वहां पर तो स्री आप साड़ी में जाते हैं और जितने पुरुष हैं उनके सारे वस्थर उतार लिए जाते हैं ऐसे दोती पहन के जाते हैं अंदर ये मत्था टेकने का कोई ये हम हमारा भाव हो अलग बात है पर ये कोई इसका नियम नहीं है हमें कुछ काम जरूर करने पड़ते हैं सबसे पहला हम अपने घुटनों के बाहर बैठते हैं ना तो करते हैं उसका क्या भाव एक महावरा भी है घुटने टेक देना हम क्या कहते हैं भाई महाराना ने अकबर से हार गया वो व्यक्ति उसकी सेना द्वारा मर गया वो घायर हो गया परन्तु जीवन में कभी अकबर के सामने घुटने ने टेके महाराना ने मतलब समर्पन ने किया हार नहीं मानी तो गुरू के पास जाके सबसे पहले माथा टेकते हैं हम तो पहले हार मानते हैं हमारा जितना विवेक बुद्धि हमने जितना जोर लगाना था वो अलग है पहले तो हमने आपके आगे आगे हार मान ली आपके आगे हमारा कोई बखने उसके बाद मस्तक जमीन पे रखते हैं बहुत बड़ी चीज़े साथ सिर को किसी के पाउं में रखना यही हमारा सारा ज्यान है यही आपके जीवन का सारा निचोड है यही आपका सारा अनुभव है और यह आप किसी के चरणों में रखते हो यह बताते हुए कि यह जितना कुछ है मेरे पास यह सब आपकी चरणों की धूल के बरावर है मुझे कुछ नहीं आता उसके बाद क्या करते हैं माथा टेकना हो गया क्या गुचने के बार बैट गये सिर्ष जुकाले अब तो खड़े होना और कुछ बचाए क्या भी बचाए देवियर सज्जनौ आप बहुत महत्वपुन बात भोल रहे हैं ये इस एक चीज के चक्कर में राम और रावन के बीच में युद्ध हो गया था और ये हैं नाक नाक रगड़ी जाती है माथा टेकने में नाक रगड़ने के परंपरा भी है नाक रगड़ी जाती है क्यों नाक रगड़ी जाती मुझे ध्यान है ज delusing में नाग बहुँ छोटा था, मुझे झान में कहां करना ही गरा था तो मुझे संतोज गुर जी ओढ एप हैंपे, मुझे दिख नहीं रहे अच्छा, म selber के रूंटा तो मुझे ध्शन संतोज गुर जी ने मुझे एक बात पूछी ती बहुत छोटा था तो उन्होंने मुझे बात पूछी थी कि दिभ्यानन तू स्थेज पे जाके बोलेगा मेरी नाख तो नहीं कटाएगा ना अब नहीं पूछते वो अब उनको भरोता है अब भरोता मुझे क्या एसा अब रागवेंदर की कृपार भाव यह तो उस समय मुझे बात नहीं समझाई मैंने तो यही उत्तर दिया था उन्हें याद होगा कि आपकी नाख कौन काटेगा परन तो भाव यह है नाख हमारे सम्मान का प्रतीक है हम माथाड तेखते हैं तो नाक रगड रहे महराज हमारा मान सम्मान अभिमान यह सब आपका का रगड रहे घस रहे कुछ नहीं आपके सामे, खतम हो यह किसी तरह, बड़ी विशेशता है, बड़ी आप में से जो लोग किराने का काम करते हैं, या आप महिला हैं, तो आप जानती हों कि बाजार जाती हैं, चने चुनते हैं न, चने, तो चने की एक नाक होती, जो तीखा पर रहता है न, उसे उ नाक नहीं है, क्योंकि अब वो नाक नहीं है, तो वो मटर जैसा दिख रहा है, अब वो चना नहीं लग रहा, चने का स्वाद भले देदे, पर वो दिख मटर जैसा रहा है, चने का भाव में नहीं बिकेगा वो, क्यों, क्योंकि उसकी नाक नहीं है, नाक बहुत बड़ा व प्रफाओ को एक विद्वान ने बहुत सुंदर कहा कि गुरु के प्रति हमारा विश्वास नाई जैसा होना चाहिए और समर्पण मुर्दे जैसा होना चाहिए मैं तो नहीं गया कभी नाई के पास परा यहां पर आप सब जानते हों नाई के पास जाते हैं मैंने बाहर से बहुत दोगों को देखा है कि जब नाई शेव कर रहा होता है तो लिटरली वो आके बंद होती हैं या सो जाते हैं मुझे नहीं पता जबकी लग जाती है, मेरे मन में विचार आता है, कि उसका जो उस्तरा है, वो उनके स्वास नली के इतने पास चल रहा है, कि अगर गल्ती से उसका हाथ फिसल गया, तो गोविंदा नमो नमा, काम डल जाए किसी का, परन्तु, हमें उस पे इतना भरोसा है, कि वो संभाल लेग गुरू के प्रती भरोसा नाई जैसा होना चाहिए, जैसा नाई पर नाई के बाए जाके किसा निश्चिन्दों के सोते हो, और समर्पण मुर्दे जैसा होना चाहिए, आप मेंसे जो लोग तैरना जानते हैं, वे इस बात को समझते होंगे, जब तैराग जब तैरता है न, तो जब पानी में नदी में छलांग लगाता है तो नदी की जो लहरे हैं वो उसे बार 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 अपने आगोश में लेने का प्रयास करती है कि किसी तरह वो कोई गलती करे और हम उसे अपने आगोश में फिर वो उपर ना आपाए, डूब जाए, खत्म हो जाए परन्तु वैसे तो ये करना भी नहीं चाहिए भारत में बहुत कम भी हो गया है पर बहुत देर तक रहा भी है अभी भी शायद कहीं गाओं वरगर में ये मनाया जाता होगा कि मुर्दे को आज भी हम पानी में डाल देते है कई जग आज भी होगा, अब तो बहुत कम हो गया ये पर पहले बहुत प्रथा थी ऐसा कभी करिएगा भी मत और कोई मिल कोई करे तो उसको समझाईएगा, नहीं करना चाहिए पर एक मशेश बात ये है कि जब मुर्दे को पानी में डाला जाता है तब उसे ऐसा नहीं कि बस मुर्दा उठार पानी में डाल दिया उसके साथ कोई ना कोई भारी वस्तु बांध के उसको डालना पड़ता है क्यों? क्यूंकि अब तो काईदे से वो पानी के लहरों को समर्पित हो चुका है अब वो खुद कोई प्रयास नहीं कर रहा है अब तो जैसे पानी की लहरे चाहें उसका व्योहार वैसा ही होगा और यही विशेष्टा है कि कल तक वो ही तैराग जब पानी में छलांग मारता है तो वो ही पानी की लहरे उसे अपने आगोश में लेने का प्रयास करती है परन्तु आज जब यही वेक्ति आज मुर्दे का सोरूपधारन कर लिया है इसने तो पानी में गया है तो इसे एक भारी वस्तु से बांधना पड़ रहा है क्यों? क्योंकि आज समर्पित है आज तयार है पानी की लहरों के साथ चलने के लिए और आज जब व्यक्ति तयार हो जाता है तब वही पानी की लहरें जो कल तक उसे डुबाना चाहती थी फिर उसे अपनी गोध में खिलाती है ठीक यही कृपा गुरु की होती है आप अपना ज्यादा दिमाग लगाएंगे आप खुदी में लोग कहते हैं गुरु नहीं मिला सच्चा गुरु नहीं मिला मैं कहता हूं शद्धा सच्ची रख भाव तो सच्चा हो ऐसे तो भाव वदलता है हमारा बहिया वहां जाते थे वहां आश्रम में जाते थे वह महत्मा जी के पाई जाते थे क्या हो गए वहां कुछ बात नहीं बने वहां कोई मजा नहीं अरे मजे के लिए जा रहे हो वाप किस काम के लिए जा रहे हो क्या भाव है आपका क्या शद्धा है जब गुष्वामी जी ने भगवान शंकरों दिवी पारवती की वंदना की तो ये लिखा कि भवानी शंकरों वंदे शद्धा विश्वास रूपी नो याभ्याम बिना नपश्चंति सिद्धा स्वांता समिश्वरम भाव मैं शद्धा रूपी पारवती जी और विश्वास रूपी महदेव की वंदना करता हूँ एक भाव ये है कि शद्धा से व्यक्ति विश्वास की और बढ़ता है दूसरा भाव ये है कि पहले जन्में सती चूक कर बैठी थी इसलिए वो अभी शद्धावान है पर महदेव ने कभी ये चूक नहीं की भाव जब हमारी जो शद्धा नाम की चीज़ा नहीं घटती बढ़ती रहती है अपना काम हो गया तो बढ़ गई नहीं हुआ तो कम हो गई शद्धा घटती बढ़ती रहती है विश्वास अटल रहता है अब मुझे पूझ ब्रह्मलीन अतुल कृष्ण को स्वामी जी माहराज का एक वचन याद आता है उन्होंने बहुत सुंदर द्रिश्टानत दिया था कि जब पती और पत्नी जो सद ग्रहस्त हैं अच्छे विचार वाले हैं जब एक कमरे में बैठे हों पती अपनी पत्नी के पास बैठा है पत्नी ने चुन्नी लेके रखी है और थोड़ी सी हवा चली और उसके कंधे से उसकी चुन्नी सरग गई पत्नी कभी संकोच नहीं करती क्यों मैं जानती है ये मेरा सौमी है ये मेरा भरतार है मैं इसको समर्पित हूँ, ये मेरा है इससे कैसी शर्म तो वो बहुत सुंदर एक बात कहते थे कि जिस तरह वो स्त्री के अगर चुन्नी के सरग जाने पे भी वो पती के सामने संकोच नहीं करती उसे अपना भरतार मान के तो जब एक शिष्य गुरू के सामने जाता है तब उसे किस बात का संकोच होता है अपनी क्या असलियत चुपाना चाहते हैं मैं कई बार देखता हूँ व्यक्ति हम किसी कहीं फोन पे अलग बात कर रहे होती इतनी देर में पीछे से कोई आके कहते है महारच जी आए महारच जी आए जयो महारच जी आते है अपने गुरू को और विश्वास कीजिए इस आचरण के साथ आप जित्ने मर्जी बार गुरू की शरण में जाए गुरू आपके साथ कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप हर बार मुखोटा पहन के आ रहे इस मुखोटे को उतारिये साहब तब जाके गुरु कृपा होती है समय के अपने मर्यादा है और आज का प्रसंग विश्रिव विवा का है थोड़ा सा लंबा या लंबी यात्रा है इसके बाद देवियों और सजनों गोस्वमी जी ने संतों की बंदना की सतसंग की महिमा बताई अवदपूरी की बंदना की अयुध्यापूर के निवासियों की बंदना की गोस्वमी जी ने भगवान के परिवार की बंदना की खलों तक की बंदना की यानि खल यह मूट लोग राक्षास लोग इनकी भी गोश्वामिजी ने वंदना की बहिया आपको भी प्रणाप किसी ने पूछा संतों की कर रहे हो समझ आता है खलों की कर रहे हो यह की बात हुई इनकी करने की क्या वशकता है परंतु में बड़ा संदर भाव आता है कि आज जब वो व्यक्ति अपने गुरु के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित हो गया गुर्बाणी में बहुत संदर पंक्ति आई कि उसका प्रभाव क्या है सी ये राम में सब जग जाने हूं करहों प्रणाम जोर जोर अब जब सभी सीता राम हो गये अग जग रूप भूप सीतावर हो गया तो फिर खल अलग रहे कहां फिर तो ये भी संसमान है तो गुस्वामे जीने सब की बंदना की अंत में भगवान राम और मा सीता की बंदना करते हूए लिखते हैं कि गिरा अर्थ जल बीच समकहियत भिन न बिन बंदों सीता राम पद जिनही परम प्रियक्षिन जैसे समुद्र की लहरे और समुद्र दिखने में या कहने में के लगें सहाफ यह नहीं इसकी व्याख्या मैं अलग से किसे दिन करूँगा पड़न तो आज मैं आप सबसे एक निवेधन करता हूँ कि नौ दिन के लिए आप सब एक संकल्प ले ले हुआ हम क्या जैघोश लगाते हैं जैस्री राम कहते हैं जैस्री राम कहना छूड़ दीजे मुझे कहने दीजे ये हमारे समाज की वास्विक्ता है कि जैश्री राम में कहीं न कहीं आज सांपरदाइकता की बदबु आती है कहने दी देता है जैशी राम मत कहा कर मुझे दुख होता है जब कुछ जैशी राम कहता क्या कहना चाहिए जैसिया राम हमारी भारतिय परंपरा में कभी भी एक दूसरे को संबोधन में जैशी राम कहा ही नहीं गया जैसिया राम लोगों ने राम के बारे में बहुत कहा परंतु मैं निश्चित रूप से नौवदी निजबात से विचार करूँगा कि काईदे से तो राम को राम बनाने में जितना योगदान देवी सीता का है वो किसी और का नहीं है लोग कहते हैं एक स्री की पूर्णता उसके पती से होती है परंतु मैं ये कहता हूँ कि राम की पूर्णता सीता से है कृष्ण की पूर्णता राधा से है इसलिए हो सके तो जैसिया राम कहा कहिए Sita, देखे, Sita, आपको खुद को जैसरी राम में एक आकरोश नजर नहीं आता जब जैसरी राम कहते हैं इसमें प्रेम भाव, क्यूई इसमें मा की बात है ना, इसमें मा भी आ गई जैसरी राम कहा गाऊ कहोगे न ten से कम नौ दिन तो ध्यान रख़आ चलो lang प्राइब देवियों और सजनों इसके बाद गोष्वामीजी नाम महिमा लिखी, नाम महिमा के लिए जितना कहा जाये उतना कम है, मैं अक्सर यह बात कहता हूं, आज के युवान एक बात कहते हैं, कि भाई, जीवन में अच्छे काम करो, यह क्या नाम बगेर अपना इससे क् अभिमान नहीं होता, पर व्यक्ति जब जीवन में अच्छे काम करने शुरू कर देता है, तो उसे सबसे जादा अच्छे काम करने का अभिमान होता है, क्यों? अरे भिया, वो वहाँ गया था, उन्होंने कहा कि थोड़ा धरमशाला में काम करवाना है, एक लाग का चेक दे होता है, और तब जाके, नाम सुमिरन का महत्तो समझ आता है, नाम सुमिरन के लिए तो, मानस में बहुत कहा गया, महिमा जास जान गनराओ, प्रथम पूजियत नाम प्रभाओ, जुरूप सगलान जपयो हरिनाओ, पायो अचल अनूप मठाओ, अपत जामल गजगा निकाओ अपने बसकर राखे रामू, जितना कहा जाए, और मुझे तो सबसे अच्छी बात तो को स्वामी जी की लगती है, जो कहते हैं, कि मंगल करनी कली मलहरनी तुलसी कथार अगुनात की, गतिकूर कविता सर्त की, जो सरित पावन पात की, प्रभु सुझे सिसंगती भनती भल ह यह सुझनमन भावनी, भव अंग भूत मसान की सुमिरत सुहावनी पावनी, उन्होंने बहुत संदर बात कहीं, कि जो मेरी लेखनी है न, ये जैसे किसी नदी की टेड़ी मेड़ी चाल होती है, मेरी लेखनी ठीक उस टेड़ी मेड़ी चाल की तरह है, कभी कुछ मुझे भी नहीं पता परंतु फिर भी लोग इसका इतना सम्मान क्यों करते है देवी और सजनो जब हमारे एक प्रता है हम शमचान घाट से आते हैं न तो सनान करते हैं आके और मैं आपको बताओ आज भी देहात में जाओगे बहुत जगा ये आज भी ये नियम है कोई शमचान से आए तो उसे सनान में घर के बाहर करना है घर में भी प्रवेश कई लोग नहीं करने देते क्यों? हम ऐसा समझते हैं कि जिस भस्म के सानिद में अभी हम रह के आए हैं जिस वातावरण में रह के आए हैं वो आप पवित्र है वो कहीं न कहीं हमें दूशित कर रही है वरना सनान क्यों कर रहे हैं आप जो मुर्दे की भस्म होती है कभी उसको बहुत शदाव आप से देखाया आपकी जिसके रिष्टेदार है उनको लगाव बाकी क्या है परंतु उसी मुर्दे की ताजी भस्म जब उज्जैन में भस्मारती के समय भगवान महकाल के उपर चड़ाई जाती है फिर उसी भस्म को हम भगवान के शिवलिंग से लेके अपने माथे से लगाते हैं अपने कंड से लगाते हैं अपने मस्तक से लगाते हैं, क्यों? क्योंकि अब इसमें महाकाल जुड़ गए हैं, अब इसमें महादेव का आश जुड़ गया है, और ठीक इसी तरह को स्वामी जी कहते हैं, हमारे याँ, आपके ही नाकपुर के आप सब बड़े भागशाली हैं, आपके नाकपुर के एक ब परीत अती सुन्दर, मुझे याद है, उसका आखरी अंतरा बड़ा कमाल का है, जिसमें आतिश जी ने लिखा है, कि वैसे तो आतिश को कुछ आता नहीं फिर भी, कोई शब्द सुमन सुन्दर मैं लिखता नहीं फिर भी, तेरे नाम से लगता है, हरगीत अती सुन्दर, औ उस नदी की टेड़ी मेडी चाल की तरह है, परंतु इसमें राम का नाम है, इसलिए मंगल कर निकली मलहर नितुरसी कथार अगुनात की, इस नाम का परभाव है, हमारे राष्ट्र कवी ने, राष्ट्र कवी, सुर्ग्यशी, मैत्री श्रन गुप्त जी ने, जब साकेत लि काव है, कोई कवी बन जाए, सहज संभाव है, जो तुम्हारे बारे में लिखेगा राम, वो अपने आप कवी हो जाएगा, उसे कोई पढ़ाई करने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा चरित्र ऐसा है, गो सौमे जी कवी है नहीं, राम के बारे में लिख रहे हैं इसलिए कि कथा करना हो इसलिए मुझे शेर याद आता है कि पहले तुम्हारे नाम का सदका निकाल कर रखा है तब चराग हवाओं में बाल कर अब आप सब असर ने म किससी भी देखीै किटनी है एक बात बताए जितने संप्रदाय के धर्मा चाहरे वो क्या कर रहे है बले मस्जिद में मौलवी जाभ है है मंदिर में आचारे जी बैठे हैं पर चर्च में फाधर है गृद वह में कोई पाठी है, कोई गरंती है, कोई ग्यानी जी महां पर कथा, यह क्या हो क्या रहा है यहां पर, मस्जिद में मौलवी साब के हाथ में भी सुमिरनी है, पंडिजी के हाथ में भी माला है, फादर के हाथ में भी सुमिरनी है, और गुर्द्वारों में भी माला की प्रथा ह जैसे मस्जिद में मॉलवी साव कुरान की आयते पढ़ रहे हैं पंडिर जी भगवत गीता का बांच रहे हैं भगवत कर रहे हैं, राम कथा कर रहे हैं फादर चर्च में बाइबल पढ़ के बता रहे हैं वहाँ पर गुर्गन साहिब जी का पाठ हो रहा है सिक्संपरदाय में तो काहदे से देखा जाए ये हो क्या रहा है और नाम ही ले रहा है और क्या कर रहा है मुझे बताओ और उसका प्रताब देखिया सबसे पहला फल कि नाम लेने वाले को इस नाम ने इस संसार में नामी कर दिया कौन नहीं जानता इतने बड़े-बड़े कथा वाचक है मुझे ध्यान ऐसा सुनने में आता है कि एक समय था जब कथा एक पेड़ के नीचे बैठ के हो जाती थी वक्ता बैठता था सामने 20-25 लोग बैठते थे आज आप इस भवे पंडाल में बैठे हैं एसी हौल में बैठे हुए हैं यह कहां से आया कथा क्रूज में हो रही है कथा एरोप्लेन में हो रही है हर जगा कथा हो रही है हो क्या रहा है यह प्रभाव किस यह व्यक्ति का प्रभाव है क्या नहीं नाम का प्रभाव और नाम महिमा तो ऐसी है दिवयों सजनों कि कोई इसको लिखकर अमर हो गया इसके बारे में कोई इसके बारे में कोई से जबकर अमर हो गया और ये तक कहूं कि कोई इसके बारे में सिर्फ बात करके अंमर हो गया सम ने इसके बारे में कुछ न कुछ बात कही और गौसवम जी ने तो एक लाइन में बात कह दी कि तुलसी अपने राम को रीज भजो या खीज उल्टो औसूधों ओगी है खेत परे को बीज आप जब खेत में बीज डालते हैं तो उल्टा गया, टेडा गया, सीधा तो ऐसे ना, किसान तो उठाता है और इसे फैकता है, तो ठीक इसी तरह तुलसी अपने राम को रीज भजो या खीज, जैसे मर्जी हो, पर नाम लिया करो, कभी-कभी जरूरी हो जाता है, सिर्फ आप सोचो अच्छे काम करो, नहीं कई पर आप अभिमानी हो जाओगी, जिस तरह एक कमरे को पूरी तरह साफ कर लिया जाए, और उसके बाद, हम 18 दिन के लिए बाहर चले जाएं, और दुबारा वापिस आके उसे खोलें, तब एक बार उसमें ज़ाडू मारना ही पड़ता है, पोचा मारना ही पड़ता है, क्यो इतो, मिल्टी आई जाती है, ठीक उसी तरह हम कितनी सफाई कर लें, बार बाद, बार बाद, कλλबार ज़रूरी होता है, और इन में भी, ऑगर भग्वान राम का नाम हो, तो महाधेर तो कहते कि राम, रामे, ती रामे, रामे, बनु रामे, सहस्त्र नाम, तत्विल्य अम, अब इतना तब कुछ याद है तो दो मिनिट के लिए ये भगवान का नाम लें और कथा मैं आगे में लिए राम नाम दो प्यारे बोल, राम नाम सब से अनमोर राम नाम दो प्यारे बोल, राम नाम सब से अनमोर राम नाम दो प्यारे बोल, राम नाम सब से अनमोर राम नाम के दो अक्षर से सारे जग को चोर राम नाम दो प्यारे बोल, राम नाम सब से अनमोर राम नाम दो प्यारे बोल, राम नाम सब से अनमोर राम नाम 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 राम नाम में कितना बल है लगा नहीं अनुमार राम नाम को लेकर उड़ गए पमन पुत्र हनुमार राम नाम को लेकर उड़ गए पमन पुत्र हनुमार राम नाम ही रहता जग में राम नाम ही रहता जग में राम नाम ही रहता जग में राउटी तब कुछ गोर राम नाम दो प्यारे वो राम नाम सबसे अनुमार राम नाम अनमोल खजाना गुंजी तेरे पाः राम नाम अनमोल खजाना गुंजी तेरे पाः राम चेत्र मानस की गंगा लाए तुल सीधा राम नाम अनमोल खजाना गुंजी तेरे पाः राम चेत्र मानस की गंगा लाए तुल सीधा एक एक चौपाई खोले जीवन का भूधो राम नाम समसे अन मो तश्ट कंठकों से जब निकले तेरी जीवन भारा तश्ट कंठकों से जब निकले तेरी जीवन भारा तेरी इस जीवन भारा का मिलता नहीं सहारा तेरी इस जीवन भारा का मिलता नहीं सहारा तेरा सहारा ही राम है तेरा सहारा ही राम है निल्जे कारा बो राम नाम दो प्यारे वो राम नाम सबसे राम नाम के दो अक्षरते नहीं सहारा राम नाम के दो अक्षरते तारे जग को तो राम नाम दो प्यारे वो राम नाम सबसे रामोर राम नाम दो प्यारे वो, राम नाम सबसे अनमूर बोलिये सियावर राम चंद्र हद्वार की जै